दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पे। और आज की जो वीडियो, पिछले कल जो मैंने वीडियो डाली थी एक Mileage test की, उसी का सेकंड पार्ट है। इस बार जो Mileage test करेंगे हम 100 एम एल petrol के साथ ही करेंगे और जो ए, मतलब रोड की कंडीशन है सेम रहेगी, वही ट्रैक दो किलोमीटर का रहेगा, लेकिन इस बार जो है हार्ड एक्सेलेरेटर यूज़ करेंगे और स्पीड जो है वो पचास से अबव रखूंगा मैं। जो आरपीएम है bike के वो भी पाँच हज़ार से अबव जो है आरपीएम रखेंगे और फटाफट से देखते हैं कि कितना इसका जो रिजल्ट है कैसा है।
दोस्तों यहाँ पे कल वाली वीडियो से ही मैं शुरू करूँगा, जो मेरी bike वहाँ पे रुक गई थी। 100 एम एल petrol फिर से ऐड करूँगा। पेट्रोल टैंक जो है मेरा एम्प्टी है इस टाइम पे, क्योंकि 6.1 पे आपने देखा था पिछली वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में आपको दिखा दूंगा, वहाँ पे bike जो है रुक गई थी। इसके बाद दोबारा से मैं इसमें ऐड करता हूँ 100 एम एल petrol दोबारा से, और उसके बाद देखेंगे कितना चलेगी। अरे यार थोड़ा सा वैसे ही बाहर गिर गया, वैसे जो पिछली वीडियो थी उसमें भी गिर गया था थोड़ा सा पेट्रोल, कोई दिक्कत नहीं, इतना कर तो चलता है। बाकी इसके बाद वही सबसे मुश्किल काम जो कैप लगाने का है, पता नहीं क्यों यार टाइट लगती है मेरे को। अगर आपको भी लगता है ये जो कैप है जो पेट्रोल टैंक की, मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, आपके पास ये स्मूथली हो जाती है बंद। <clears throat> यहाँ पे तो काफ़ी एक्स्ट्रा फोर्स मुझे लगानी पड़ती है। अब ट्रिप मीटर को कर लेते हैं ज़ीरो, जो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये पिछली वीडियो से ही कैरी ऑन किया है मैंने यहीं से। तो अभी जो हमारा जो ट्रिप मीटर है वो ज़ीरो हो चुका है और शुरू करते हैं फटाफट से अपनी राइड। अब यहाँ पे जो पॉइंट्स मैं आपको बताऊं कि जो ट्रैक था पिछले कल की तरह ही ज़्यादा ट्रैफिक वाला ये ट्रैक नहीं है, दो किलोमीटर का ट्रैक यूज़ करूँगा, वहीं पे ही bike को घुमाऊँगा मैं। एक दो लाइट्स का एरिया आएगा इसमें बीच में, लेकिन ज़्यादा स्पीड वहाँ पे डाउन नहीं करेंगे। जितना ज़्यादा हो सके हम यहाँ पे एक्सेलेरेटर को जो है मतलब हार्ड यूज़ करेंगे। जो आरपीएम्स हैं उनको 5000 से ऊपर ही रखूँगा मैं, और स्पीड जो है जितना हो सके 50 से ऊपर ही रखूँगा। मैंने आपसे पिछली वीडियो में भी कहा था दोस्तों कि जो माइलेज रहती है हमारी काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स मतलब डिपेंड करते हैं उसके ऊपर, हार्ड एक्सेलेरेटर आपका, ब्रेकिंग आपके किस टाइम पे। अब जैसे <clears throat> कांस्टेंट रखें आप स्पीड को, मतलब इतना ज़्यादा हार्ड, मतलब जैसे कि 60 की है एकदम से आप 70 पे ले जाएं, फिर फटाफट से डाउन करके 30 पे आ जाएं, गियर आपने चेंज नहीं किया है, हर एक चीज़ जो है गियर के हिसाब से स्पीड रखनी पड़ती है आपको, काफ़ी ज़्यादा क्राइटेरियाज हैं। लेकिन जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं अभी जो स्पीड है मेरी साठ पैंसठ के आसपास मैंने रखी है, पचास से ऊपर ही रखने की कोशिश करूंगा। रोड की कंडीशन भी डिपेंड करती है, hill area में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव मीन्स उतराई चढ़ाई आती है, लेकिन यहाँ पे जैसा कि आप यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे जो ट्रैक है बिल्कुल रोड है बिल्कुल स्मूथ है। और चंडीगढ़ के एरियाज़ को आप जानते ही हैं, जो जो चंडीगढ़ में रहते हैं आसपास उनको तो पता ही रोड की कंडीशन काफ़ी बेटर है। थोड़ा सा जो रहता है जो लाइट्स के ऊपर वहाँ पे bike को रोकना पड़ता है, लेकिन जितना हो सके मैं सिमिलर ही करूँगा प्रैक्टिकली जो हमारी माइलेज आती है जो नॉर्मली डेज़ में आप bike को यूज़ करते हैं। हाँ वो एक स्पेशली जैसे कि पिछली वीडियो में बिल्कुल सॉफ्टली मैंने यूज़ किया था काफ़ी मतलब पाँच हज़ार से नीचे ही रखे थे आर पी एम्स जो हैं अपने। इसमें नहीं ऐसा करेंगे क्योंकि प्रैक्टिकली हम काफ़ी ज़्यादा मतलब स्पीड भी देते हैं, फिर थोड़ा सा डाउन भी आना पड़ता है। तो अभी हम रिज़ल्ट पे पहुंचने ही वाले हैं। <clears throat> यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे होंगे जो रोड है काफ़ी अच्छा है और ट्रैफिक इतना ज़्यादा नहीं है, स्लो भी नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे बाइक में। तो देखते हैं फाइनली हमें कितना माइलेज यहाँ पे मिलता है। माइलेज टेस्ट या बाइक से कोई भी रिलेटेड, बाइक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो दोस्तों, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना फ़ोन नंबर दिया है। कोई भी किसी भी तरह की हेल्प आपको चाहिए, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम रहती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में या फिर मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं आप। वहाँ पे मैं आपकी हर क्वेरी का जो आंसर, जितना मुझे नॉलेज है, मैं ये नहीं कहता कि एक्सपर्ट हूँ, लेकिन जितना मुझे पता है बाइक के बारे में मैं उतनी आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा। अब देखते हैं यहाँ पे कितना जो बाइक जो है 4.6 पे अभी बंद हो चुकी है मेरी और धीरे धीरे ये स्लो हो रही है। इसके आगे 4.6 ही मैं मान के चलूँगा तो 46 की एवरेज मेरी यहाँ पे आई है। तो अगर ये वीडियो आपको दोस्तों पसंद आई, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है, मिलते हैं अगली वीडियो में। तो अभी आपको डिस्प्ले पे भी दिखा देता हूँ, 200 मीटर जो वैसे चली है 4.6 के करीब इसकी माइलेज आई है 46 की। तो थैंक यू दोस्तों।